नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर आपके लिए मिक्स क्वेश्चंस लेकर आए हैं। ये सीरीज चलाएंगे, जैसे कि अभी आपको साइंस की सीरीज मिली थी सुबह, उसका पार्ट वन मिला था, ऐसे ही ये सीरीज चलेगी gk की मिक्स क्वेश्चन की सीरीज। यदि चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, टेस्ट दीजिए। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, लाल किले में मुगल अस्तित्व किसके पतन के साथ समाप्त हुआ था? तो लाल किले में मुगल अस्तित्व आपका बहादुर शाह जफर के पतन के साथ समाप्त हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, यहाँ पर आपसे पूछा गया है, जब एक कार की गति दोगुनी कर दी जाती है तब उसको उतनी ही दूरी में रोकने के लिए ब्रेक कितना लगाना होगा? कार की स्पीड आप दुगनी कर दो, उतनी ही दूरी पर यदि आपको रोकना होगा तो आपको यहाँ पर चौगुना ब्रेक दबाना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, इसमें पूछा गया है किस क्षेत्र में अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां होती हैं? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्षोभ मंडल में अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां होती हैं। Option number B right answer है इस प्रश्न के लिए। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, इसमें पूछा गया है आपसे किसी स्थान पर उच्च ज्वार भाटाओं में कितना अंतराल होता है? तो उच्च ज्वार भाटाओं में किसी स्थान पर 12 घंटे 26 मिनट का अंतराल होता है। ज्वार भाटा क्या होता है? समुद्र थोड़ी देर के लिए आगे चढ़ता है, थोड़ी देर के लिए नीचे उतरता है, आपने देखा होगा, उसको ज्वार भाटा कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, भारत में कुल मुख्य बंदरगाह कितने हैं? तो जो मुख्य बंदरगाह है उनकी संख्या है बारह। ऑप्शन नंबर डी बारह बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर छह, इसमें पूछा गया मराठा साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो मराठा साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है शिवाजी को। ऑप्शन नंबर डी शिवाजी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, मराठा साम्राज्य के संस्थापक, असली संस्थापक। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? तो मनुष्य में पाचन क्रिया मुख से प्रारंभ हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी मुख यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान की रचना में निम्नोक्त में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा है? तो भारतीय संविधान की रचना में भारत शासन सरकार अधिनियम 1935 ने अपना गंभीर प्रभाव छोड़ा है। ऑप्शन नंबर डी भारत शासन अधिनियम सरकार अधिनियम 1935। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसने डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया? तो डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया था आर्थर कॉर्नबर्ग ने। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा डीएनए के पात्र विश्लेषण के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए पात्र विश्लेषण पूछा गया है, वर्ड अच्छे से देख के आंसर लगाइएगा। आर्थर कॉर्नबर्ग ने ही पात्र विश्लेषण किया है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभ्यारण्य ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, कौटिल्य प्रधानमंत्री थे कहाँ के? तो कौटिल्य जो थे किसके प्रधानमंत्री थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। कौटिल्य का और किस नाम से जाना जाता था कौटिल्य को? कमेंट बॉक्स में बताइए कौटिल्य का और क्या नाम था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, गरजने वाला चालीसा, ये शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो गरजने वाला चालीसा ऑप्शन नंबर सी पश्चिमी पवन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर। जब एक कार की गति दोगुनी कर दी जाए तब उसको कितनी दूरी तक, ये बता दिया है चौगुना, ये रिपीट हो गया, इसको छोड़ दीजिए। मराठों के उदय के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक उत्तरदायी नहीं है? तो आपको बता दें यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका। देखिए, महाराष्ट्र के लोगों में व्याप्त सामाजिक चेतना, इससे उदय हुआ है। महाराष्ट्र की सामाजिक आर्थिक विशेषता, इससे भी उदय हुआ है। और ऑप्शन नंबर डी से भी उदय हुआ है, कुतुब शाही शासकों द्वारा मराठा सरदारों का प्रदत्त प्रश्रय। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सी संधि ने पेशवा बाजीराव द्वितीय के स्वतंत्र अस्तित्व को समाप्त कर दिया था? तो पेशवा बाजीराव द्वितीय के बेसिन की संधि से उनके स्वतंत्र अस्तित्व को समाप्त कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई में स्थित है। Option number C right answer हो जाएगा। परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम नंबर सर्वसम नहीं होते, यह किसका नियम है? तो परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम नंबर सर्वसम नहीं हो सकते, ये जो है पॉली का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए अगला अठारह, मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? तो मानव की पाचन नली लगभग बत्तीस फीट लंबी होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखिए उन्नीस, इसमें पूछा गया है जुलाई 1946 में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था? तो संविधान सभा में महात्मा गांधी जी शामिल नहीं थे। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। बाकी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, के एम मुंशी और अबुल कलाम आजाद शामिल थे। क्वेश्चन नंबर देखिए बीस, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार था आपका कैबिनेट मिशन प्लान 1946, इसके तहत भारत की संविधान सभा को गठित किया गया था। कार्बन का परमाणु क्रमांक छह है, परमाणु भार बारह है, कार्बन के नाभिक में कितने प्रोटॉन होंगे? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका छह, आपका परमाणु क्रमांक है। ऑप्शन नंबर ए छह प्रोटॉन भी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित विकल्पों में से भारत का सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? आपने आंसर देख ही लिया, मुंबई सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, अस्थियों एवं दांतों में मौजूद रासायनिक द्रव्य कौन सा है? तो अस्थियों एवं दांतों में कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, कैल्शियम फास्फेट। निम्नलिखित में से किसका विमेय सूत्र आवेग के लिए, आवेग के लिए सूत्र के समान है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका संवेग और आवेग के विमेय सूत्र एक दूसरे के लिए समान है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, पानीपत में मराठे पराजित हुए, इसका कारण क्या था?
तो पानीपत में मराठों के पराजय होने का, पराजित होने के कारण मराठे शक्ति में अफगानों के बराबर नहीं थे, अफगानों से कमजोर थे, इसलिए पानीपत में मराठे पराजित हो गए। क्वेश्चन नंबर देखिए सत्ताईस, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया है राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है किसका? तो राजाजी राष्ट्रीय पार्क प्राकृतिक आवास है एशियाई हाथी का। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए अट्ठाईस, इसमें पूछा गया व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती हैं? तो व्यापारिक पवनें आपकी चलती हैं उपोष्ण उष्ण, उपोष्ण उच्च दाब से। ऑप्शन नंबर सी व्यापारिक पवनों के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेंटी नाइन, सांची का स्तूप का निर्माण किसने कराया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण का श्रेय जाता है अशोक को। ऑप्शन नंबर सी सम्राट अशोक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, सामाजिक सुधार, राष्ट्रीय पुनर्जीवन तथा मराठा शक्ति के उदय के लिए किस मराठा संत का सर्वाधिक महत्व है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number C Samarth Ramdas ji का बहुत ही ज्यादा महत्व है इस चीज के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट की उपस्थिति के कारण पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर होता है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लेते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर। कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविकी की शाखा कौन को क्या कहते हैं? तो कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविकी की शाखा कहलाती है cytology. Option number A cytology यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से अशोक के किस अभिलेख में बौद्ध ग्रंथों का उल्लेख किया गया है? तो अशोक के किस अभिलेख में किया गया है? भाब्रू अभिलेख में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, भाब्रू अभिलेख में बौद्ध ग्रंथों का उल्लेख किया गया है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर। वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो दैनिक रोज का जो मौसम परिवर्तन होता है वो होता है क्षोभ मंडल के कारण। ऑप्शन नंबर ए क्षोभ मंडल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए, थर्टी फाइव, इसमें पूछा गया है मराठों ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य किया था और प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया था? तो मराठों ने जो है देवगिरी के यादवों के अधीन कार्य करके प्रशासनिक अनुभव को प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर देखिए छत्तीस, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। भारत में हाथी परियोजना कब शुरू हुई है? तो भारत में हाथी परियोजना शुरू हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बानवे सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए सैंतीस, रणजीत सिंह की रणनीति राजनीतिक राजधानी लाहौर थी, किस नगर को उनकी धार्मिक राजधानी कहा जाता था? तो रणजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी लाहौर थी और धार्मिक राजधानी थी उनकी Amritsar. Option number A Amritsar बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यदि एक कोशिका के व्यास को दूना कर दिया जाए तो उसके भीतर के पानी का उठाव कैसा होगा? तो केशिका के व्यास को यदि आप बढ़ा देंगे तो पानी जो है वो ऑप्शन नंबर आधा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। थर्टी नाइन, भारत का वह सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है जो कुल यातायात के पांचवें भाग को संभालता है? तो सबसे बड़ा बंदरगाह भारत का ऑप्शन नंबर मुंबई यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए चालीस, ये आपकी स्क्रीन पर। किसी परमाणु के परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा कैसी होती है? तो किसी परमाणु के परिक्रमण कर रहे इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा हमेशा ही जो है ऋणात्मक रहेगी, मतलब कभी धनात्मक नहीं हो सकती। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, कभी धनात्मक नहीं हो सकती, ऋणात्मक ही रहेगी।
किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक 17 है और द्रव्यमान संख्या 36 है तो उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या बताइए। परमाणु क्रमांक 17, द्रव्यमान की संख्या 36, तो सही आंसर हो जाएगा आपका 19। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया है दांत के इनेमल का कार्बूरण किस कारण से होता है? तो दांत के इनेमल का कार्बूरण होता है पानी में उच्च मात्रा में यदि फ्लोराइड हो। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मालवाहक बंदरगाह कौन सा है? तो दक्षिण एशिया का सबसे फेमस है ऑप्शन नंबर मुंबई, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पूरे एशिया की बात हो रही है, सोचिए एशिया का सबसे बड़ा, दक्षिण एशिया का। अगला क्वेश्चन देखिए, जब एक धातु की अंगूठी या छल्ले को गर्म किया जाता है तब उसके छिद्र का क्या होता है? तो अंगूठी या छल्ले को जब आप गर्म करोगे तो छेद जो है ऑप्शन नंबर ए वह फैल जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस छियालीस, जब एक धातु की अंगूठी या छल्ले, अच्छा ये हो चुका है, रुक जाइए। नाना साहेब के नाम से कौन प्रसिद्ध था? तो नाना साहेब के नाम से जाने जाते थे Balaji Bajirao. Option number B Balaji Bajirao यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन पवनों का प्रति व्यापारिक पवन कहा जाता है? तो प्रति व्यापारिक पवन कहा जाता है यहाँ पर पश्चिमी पवनों को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, पश्चिमी पवन। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए, बाघ अभ्यारण्य सबसे बड़ी संख्या कहां पर स्थित है? तो बाघ अभ्यारण्य सबसे ज्यादा पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। Option number A Madhya Pradesh यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा अशोक के शिलालेखों से जीवन व्रत, आंतरिक नीति और विदेश नीति, इन सभी की जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, सभी विकल्प सही हैं। शिवाजी का जन्म कब हुआ और उन्होंने कब छत्रपति की उपाधि धारण की थी? ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, इसका आंसर है 1627 ईस्वी में उनका जन्म हुआ और 1674 ईस्वी में उनको छत्रपति शिवाजी कहलाने लगे, ये उपाधि उन्होंने धारण की थी। क्वेश्चन नंबर देखिए बावन, इसमें पूछा गया है भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन होता है? तो संवैधानिक सलाहकार होता है ऑप्शन नंबर सी था, माफ कीजिएगा, मतलब जब संविधान सभा गठित हुई थी उस समय संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो सर बी एन राव जी थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए तिरपन, इसमें पूछा गया है कलकत्ता किस प्रकार के बंदरगाह का उदाहरण है? तो कलकत्ता एक नदीय बंदरगाह का उदाहरण है। सभी जगह समुद्र में होता है ना आपका बंदरगाह, लेकिन कलकत्ता में जो नदी है हुगली नदी, उसके तट पर ही है, समुद्र से काफी अंदर है बंदरगाह, नदीय बंदरगाह है कलकत्ता का। शिवाजी निम्न में से किस किले में पैदा हुए थे? तो शिवाजी पैदा हुए थे आपके शिवनेर किले में। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए पचपन, भारतीय संविधान अपनाया गया था कब? तो भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपना लिया गया था। ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास सही आंसर हो जाएगा।
मौर्य काल में निम्नलिखित में से किस विषय पर सिर्फ राज्य का ही अधिकार था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा भूमि पर नहीं, चारागाह वाणिज्य नहीं, खानों पर केवल राज्य का ही अधिकार था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन देखिए, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या होती है, इनमें से कौन सा कथन सही है? तो न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, कभी उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और कभी उसके परमाणु क्रमांक के बराबर होती है, कम नहीं हो सकती, या फिर अधिक होगी या फिर बराबर होगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखिए, भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य रिजर्व कौन सा है? तो सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य रिजर्व जो है नागार्जुन है। यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। क्वेश्चन नंबर 59 देखिए, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो मनुष्य के जीवन काल में आपके 20 दांत हैं जो कि दो बार विकसित हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 60 देखिए, निम्नलिखित में से किसको सेल का पावर प्लांट भी कहा जाता है? तो सेल का पावर प्लांट कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया, बरसात की बूंदें बहुत ऊंचाई से गिरती है, उनके बारे में निम्नलिखित में से कौन सी एक बात सही है आपको बताना है। तो बरसात की बूंदें बहुत ऊंचाई से गिरती है, वे उन अंतिम वेगों के साथ गिरती हैं जो विभिन्न आकारों की बूंदों के लिए विभिन्न होती हैं। ऑप्शन नंबर ए ये कथन सही है आपका, बाकी सभी कथन गलत हैं। ऑप्शन नंबर ए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए यदि ये क्वेश्चन पहली बार देखा हो तो। निम्नलिखित में से अंतर्देशीय नदी बंदरगाह कौन सा है? तो अंतर्देशीय नदी बंदरगाह यहाँ पर आपका कलकत्ता आपको बता चुका हूं। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए 64, भारत का पहला उप प्रधानमंत्री कौन था? तो भारत के सबसे पहले उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल जी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए 65, सम्राट अशोक के समकालीन श्रीलंका के शासक कौन थे? तो सम्राट अशोक के समकालीन श्रीलंका के शासक तिस, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा, तिस शासक थे श्रीलंका के। यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनती है? तो यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली बनेगी फास्फोलिपिड से, ऑप्शन नंबर ए फास्फोलिपिड यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। क्वेश्चन नंबर 67, किस गवर्नर जनरल ने रोपड़ में रणजीत सिंह का बड़े सम्मान के साथ स्वागत किया था? तो रणजीत सिंह का स्वागत किया था विलियम बेंटिंक ने, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 68 देखिए, आइसोबार रेखाएं किन स्थानों को आपस में मिलाती हैं? तो आइसोबार जानी जाती हैं बराबर दाब वाले को, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो दांतों में पाया जाता है calcium, option number B calcium यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए 70, मुदुमलाई पशु विहार प्रसिद्ध है किस चीज के लिए? तो मुदुमलाई है व्याघ्रों के लिए, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। क्वेश्चन नंबर 71, यहाँ पर दोबारा आ गया है व्याघ्रों के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, चालन बैंड इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है, ऐसा क्यों? तो चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है, इसका कारण है आपका ऑप्शन नंबर बी, उनकी टक्कर कम बार होती है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शिवाजी के पिता का नाम क्या था? तो शिवाजी के पिता का नाम शाहजी भोसले था। Option number A Shahaji Bhosle यहां पर सही आंसर हो जाएगा। शिवाजी की माता का नाम क्या था? तो शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई था। ऑप्शन नंबर बी शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताइए। तो जिसका 20 होगा परमाणु क्रमांक उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, ये हो गया आपका नाभिक, पहले में दो, उसके बाद आपका आठ, उसके बाद आठ और फिर दो। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में से किसका सुरक्षित स्थान है? तो सरिस्का और रणथंभौर दोनों जगह बाघ पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए, एक क्वेश्चन मैंने आपको कराया था जिसमें मैंने आपको राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य कवर कराए थे। तो सरिस्का और रणथंभौर ये किस राज्य में है, कमेंट करके इनके राज्य का नाम बताइए। देखते हैं किस किस को पता है। 76 में राज्य का नाम क्या है, कमेंट करके बताइए। निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो दांतों की विकृति के साथ संबंध है आपका फ्लोरीन का। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> 78 ओलावृष्टि का कारण होता है, तो ओलावृष्टि का कारण आपका हिमीकरण सही आंसर हो जाएगा। हिमीकरण होता है ओलावृष्टि का कारण। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसमें आपसे पूछा गया है बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ स्थित है? तो बड़ा इमाम बाड़ा स्थित है आपका लखनऊ में। ऑप्शन नंबर बी लखनऊ यहां पर सही आंसर हो जाएगा। लखनऊ कहाँ की राजधानी है, कमेंट बॉक्स में करके बताइए किस राज्य की राजधानी है लखनऊ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने सांची के स्तूप का निर्माण कराया? तो सांची के स्तूप का निर्माण का श्रेय जाता है आपका अशोक को। ऑप्शन नंबर ए अशोक यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। Option number A doctor Rajendra Prasad ji यहां पर सही आंसर हो जाएगा। कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने किसके बराबर? तो कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह <clears throat> भार के बराबर पानी हटा ले। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। कुद्रेमुख खान के लोह अयस्क का निर्यात किस बंदरगाह से होता है? तो कुद्रेमुख खान के लोह अयस्क का निर्यात होता है मंगलोर बंदरगाह से। ऑप्शन नंबर डी मंगलोर बंदरगाह यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रॉकेट को अंतरिक्ष में छोड़ने के लिए कितने न्यूनतम पलायन वेग की आवश्यकता होती है? तो रॉकेट को अंतरिक्ष में छोड़ना है तो करीब करीब 11 किलोमीटर प्रति सेकंड पलायन वेग से आपको उसको छोड़ना होगा, लॉन्च करना होगा। Option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था किसके द्वारा? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी चुन के आए थे संविधान सभा के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर संविधान सभा के द्वारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86 देखिए, सेल्यूलोज निम्न में से किसका मुख्य घटक है? तो सेल्यूलोज है आपका कोशिका भित्ति का मुख्य घटक, ऑप्शन नंबर ए कोशिका भित्ति सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 87, मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो मौर्य साम्राज्य की जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र में स्थित थी। ऑप्शन नंबर ए पाटलिपुत्र यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक बालाजी विश्वनाथ प्रथम को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी बालाजी विश्वनाथ प्रथम सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी पर आने वाले सौर विकिरण को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी पर आने वाले सौर विकिरण को सूर्य तपन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दांत के क्षय को रोकने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में क्या मिलाया जाता है? तो अधिकांश टूथपेस्टों में फ्लोराइड मिलाया जाता है दांतों के क्षय को रोकने के लिए। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 91, महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में <clears throat> सबसे पुराना और सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में है महाराष्ट्र का सबसे पुराना और सबसे बड़ा, उसका नाम है ताडोबा अंधारी बांध बाघ project. Option number A right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। 92 देखिए, शीशे के एक टुकड़े सहित बर्फ का एक ब्लॉक पानी में तैरता है, यदि बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यदि आप ग्लास में पानी भरो और उसमें एक बर्फ का टुकड़ा डाल दो, उसके बाद जैसे ही बर्फ पिघलेगी तो पानी के स्तर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उतना ही रहेगा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला, <clears throat> किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके किस पर? तो किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर। ऑप्शन नंबर सी, इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर उसका व्यवहार निर्भर करेगा, रासायनिक व्यवहार। अगला क्वेश्चन देखिए 94, शिवाजी के गुरु आध्यात्मिक गुरु का नाम बताइए। तो शिवाजी गुरु या आध्यात्मिक गुरु हैं, उनका नाम है आपका Samarth Ramdas ji. Option number B Samarth Ramdas ji बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 95 देखिए, निम्नलिखित में से किन दो पत्तनों मतलब बंदरगाहों से कुद्रेमुख लोह अयस्क का निर्यात किया जाता है? तो एक तो आपको बताया था थोड़ी देर पहले मंगलोर, और दूसरा है मरगा गोवा। मरगा गोवा और मंगलोर से कुद्रेमुख लोह अयस्क का निर्यात किया जाता है। <clears throat> 96, किसी रेलवे प्लेटफॉर्म पर खड़ा व्यक्ति आती एक आती एवं जाती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवाज़ सुनता है तो उसे सीटी की आवाज़ कैसी सुनाई देगी? आती और जाती रेलगाड़ी की सीटी की आवाज़ सुनेगा तो रेलगाड़ी के आने पर ऊंची सुनाई देगी, जैसे ही रेलगाड़ी आने लगी और तेज बढ़ती जाएगी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला, <clears throat> बुक्सा बांध बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में है? तो बुक्सा बाघ परियोजना है आपका पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 98 देखिए, इसमें पूछा गया एक वयस्क मानव में सामान्यतः होते हैं, तो एक वयस्क मानव में सामान्यतः 12 चवर्णक होते हैं, चबाने वाले दांत। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 99 देखिए, यदि पृथ्वी के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड ना हो तो भूपृष्ठ का तापमान कैसा होगा? पृथ्वी के <clears throat> वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगी तो वर्तमान से कम हो जाएगा तापमान। आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रही है तो और पृथ्वी गर्म हो रही है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, सिख सेना <clears throat> क्या कहलाती है? तो सिख सेना को कहा जाता है Khalsa, option number C. Waheguru ji दा खालसा और वाहिगुरु जी दी फतेह। और ये रहा आपका सरप्राइज क्वेश्चन, इसका अगला पार्ट, इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा अगले पार्ट में। तो कौटिल्य द्वारा रचित प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी थी, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दो। और इसके पहले का पार्ट, मतलब एक से लेके पचास तक जो क्वेश्चन नहीं देखे अभी आपको स्क्रीन पर आ जाएंगे, यहाँ पर या यहाँ पर, उनको देख लेना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। और बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।